So hello everyone, welcome back to my channel. This is Raghav Arora और आज की वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने आया हूं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर फंक्शंस की, that is types of functions. तो गाइज आप लोगों को बता दूं कि जो हमारा relations and functions chapter है वो 11th class में भी दिया गया है और 12th class में भी दिया गया है। और जो 12th class का पोर्शन हमारा relations and functions में है वो 11th class में जितना पोर्शन दिया गया है उसी का कॉन्टिन्यूएशन है। यानी कि अगर मैं बात करूं फंक्शंस की तो ये 11th class से शुरू होकर 12th class के जो फर्स्ट चैप्टर का एंडिंग है वहां पर खत्म होता है और ये चीजें आपस में इंटर रिलेटेड हैं। ऐसा नहीं है कि यार 12th class का आप अलग से पढ़ सकते हो, नए सिरे से आपको 11th की नॉलेज की जरूरत नहीं है। ठीक है गाइस, तो ये कॉन्टिन्यूएशन है। जितना भी 11th class का पोर्शन था वो हम लोग खत्म ऑलरेडी कर चुके हैं। मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट अवेलेबल है, अगर आप लोगों में से कोई चाहे तो वो वाली प्लेलिस्ट जाकर देख सकता है। आज हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा फंक्शंस का 12th class वाला पोर्शन जो कैलकुलस के अंडर आता है। ठीक है गाइस, तो अच्छे से देखेंगे because 12th class important होती है। और आप लोगों को बता दूं कि ये जो चैप्टर है इसकी नेचर थोड़ी सी अलग है। नेचर अलग किस तरह से है गाइस? इसकी नेचर अलग इस तरह से है कि इस चैप्टर में बहुत सारे सिनेरियोज ऐसे आएंगे जब आप लोगों को क्वेश्चन को देखते ही आंसर पता लग जाएगा, लेकिन आप लोगों को लिखना आना चाहिए। अगर आपको लिखना नहीं आ रहा है, रिप्रेजेंट करना नहीं आ रहा है आंसर को, तो आप लोग मार्क्स डिडक्ट करवा लोगे अपने। इस चैप्टर में लिखने पर ध्यान ज्यादा देने की जरूरत है because ये कुछ सेट फॉर्मेट्स में चलते हैं इसके आंसर्स। कई बार होता है कि हमें आंसर पहले ही पता लग जाता है लेकिन लिखना नहीं आता है, तो उसमें हमारे मार्क्स कट सकते हैं। तो आप लोगों को ध्यान से समझना है इस चैप्टर को। ठीक है, फंक्शंस पढ़ेंगे आज। जो हमारा पहला टॉपिक रहेगा वो रहेगा TYPES of Functions. यहां से इस वीडियो से 12th class का पोर्शन कंटिन्यू होने जा रहा है। मेरी आप लोगों को एक एडवाइस है, जो बच्चे ये 12th के देख रहे हैं उन लोगों को मेरी एक एडवाइस है कि यार इस वीडियो को देखने से पहले आप लोगों को 11th class का पोर्शन रिवाइज कर लेना चाहिए because ये वाला पार्ट सारा 11th का कॉन्टिन्यूएशन है। और अगर आपको वो पार्ट याद नहीं है, बिल्कुल भी याद नहीं है, तो अब से इस वीडियो से आप लोगों को दिक्कत आने वाली है। अभी के लिए फिलहाल कितना कर सकते हैं, अगर आप पूरा चैप्टर रिवाइज नहीं भी कर सकते 11th का, तो एटलीस्ट एक वीडियो है what is a function करके मेरे चैनल पर अवेलेबल है, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है। आप लोग एटलीस्ट वो तो देख ही लो, उसके बाद ही इस वीडियो पर आना, because उसके बिना आप लोगों को ये वीडियो समझ नहीं आने वाली है। मैंने आपको बताया कॉन्टिन्यूएशन में है। तो चलो गाइस शुरू करते हैं इस चैप्टर को जल्दी जल्दी से, let's start. तो चलो गाइस शुरू करते हैं। जो हमारा आज 12th class का पहला टॉपिक रहेगा फंक्शंस चैप्टर में से, चैप्टर 1 relations and functions में से, उसका हम फंक्शंस वाला पार्ट डिस्कस करने वाले हैं। अच्छा गाइस, इस चैप्टर को शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों को एक गाइडलाइन है। वो गाइडलाइन क्या है कि इस चैप्टर में बहुत सारी चीजें आएंगी इस तरह की जिन्हें आपको ट्रू या फॉल्स प्रूव करना होगा, यानी कि आप लोगों को दिखाना होगा कि ये पर्टिकुलर फंक्शन 1 1 है या नहीं। तो इसमें मेरा आप लोगों को क्या गाइडलाइन है, जब कभी भी आपको किसी स्टेटमेंट को या किसी क्वेश्चन में ट्रू दिखाना होगा, यानी कि प्रूव करना होगा कि ये पर्टिकुलर चीज है, कोई पर्टिकुलर थिंग, तो उस केस में आप लोग एक पर्टिकुलर तरीका होता है वही यूज करेंगे, प्रूव करेंगे प्रॉपरली जनरल एलिमेंट लेकर, कोई एग्जाम्पल देकर प्रूव नहीं करेंगे कि आपने 4-5 एग्जाम्पल लेकर दिखा दिए कि देखो ये 4-5 सेटिस्फाई कर रहे हैं तो इसका मतलब कि थ्रू आउट ये फंक्शन ट्रू हो गया उस पर्टिकुलर थिंग के लिए। पहली बात। दूसरी बात, अगर आप किसी चीज को फॉल्स दिखा रहे हैं, यानी कि किसी चीज को गलत प्रूव करना चाह रहे हैं और आप लोगों को पता लग गया है कि ये गलत है, बस लिखना है, तो कभी भी जनरल एलिमेंट लेकर प्रूव करना शुरू नहीं हो जाना है। कोई जनरल चीज लेकर एक्स से वेरिएबल्स में शुरू नहीं हो जाना है कि चलो इसको फॉल्स प्रूव करते हैं। उस केस में आप लोगों को क्या करना है, सिर्फ एक एग्जाम्पल देना है, यानी कि बस एक एग्जाम्पल ऐसा देना है जो उस पर्टिकुलर फंक्शन की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं करता हो, और अगर आप लोग वो एक एग्जाम्पल दे पाते हैं तो उस एक एग्जाम्पल से ही प्रूव हो जाएगा कि that particular function is false with respect to that particular thing. तो ध्यान रखेंगे, जब ट्रू प्रूव करेंगे तो जनरल प्रूव करेंगे, जब फॉल्स दिखाएंगे तो एग्जाम्पल देकर करेंगे थ्रू आउट the chapter, चाहे रिलेशंस हो चाहे फंक्शंस हो। फिलहाल हमारा कंसर्न है TYPES of FUNCTIONS. तो गाइज आप लोगों को मैं बता चुका था फंक्शंस क्या होते हैं, इंपॉर्टेंट फंक्शंस डील कर चुके थे। Functions, what is a function, इस बारे में थोड़ा सा हल्का सा बताता हूं क्या होता है फंक्शन। फंक्शन वो सारे रिलेशंस होते हैं जो कुछ पर्टिकुलर कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं, यानी कि डोमेन का हर एलिमेंट आपका किसी ना किसी एलिमेंट से लिंक्ड होना चाहिए, ठीक है। और दूसरी कंडीशन क्या थी गाइस, दूसरी कंडीशन क्या थी, कोई भी नहीं शायद, फिलहाल यही थी कि डोमेन का हर एलिमेंट एटलीस्ट एक एलिमेंट से लिंक होना चाहिए। और एक कंडीशन और थी कि एक x के लिए, यानी कि डोमेन के एक एलिमेंट के लिए रेंज के दो एलिमेंट नहीं होने चाहिए। तो अगर ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं तो उसको हम फंक्शन कहते हैं। समझ आ गया था? वैसे भी आप लोग what is a function वाली वीडियो देखकर ही इस पर आना, नहीं तो समझ तो नहीं आएगा, क्योंकि वो चीज समझनी जरूरी है, फंक्शन होता क्या था। तो टाइप्स ऑफ फंक्शंस पढ़ेंगे। तो चलो बात करते हैं टाइप्स ऑफ फंक्शंस। दो तरह के यार हम लोगों को पढ़ने हैं अपने 12th class के सिलेबस में। पहली टाइप का क्या नाम है, 1 1, और दूसरे टाइप का क्या नाम है, ऑन टू। इसमें फंक्शन वर्ड लगा लो, ONTO function and one one function. ठीक है गाइस, किस दो तरह के फंक्शन पढ़ने हैं, एक तो ONE-One function और एक onto function. One one function का एक और नाम है, उसको क्या बोलते हैं गाइस, अच्छे से इसको नोट कर लेना, ये नाम यूज होता है INJECTIVE FUNCTION. क्या बोलते हैं? इंजेक्टिव। ONE-One function को और क्या बोलते हैं? Injective function. Similarly onto function को और क्या बोलते हैं? Surjective function. Onto function का दूसरा नाम surjective function, one one function का दूसरा नाम। फिलहाल सुनते जाओ जो मैं बोल रहा हूं और लिखते जाओ, ये तो याद रखने वाली बातें हैं कि दो तरह के फंक्शन हमें पढ़ने हैं टाइप्स ऑफ फंक्शन में, एक ONE-One function, एक ONTO FUNCTION. इसका दूसरा नाम इंजेक्टिव, इसका दूसरा नाम सर्जेक्टिव। और जो तीसरी बात आप लोगों को याद रखनी है कि अगर कोई फंक्शन ONE-One है, अगर कोई फंक्शन ONE-One है और वो फंक्शन ऑन टू भी है, अगर कोई फंक्शन दोनों है तो उस फंक्शन को मैं क्या बोलूंगा? BIJECIVE FUNCTION. नाम याद रखना है सिर्फ, है कुछ भी नहीं। ONE-One का दूसरा नाम इंजेक्टिव, ऑन टू का दूसरा नाम सर्जेक्टिव। अगर कोई फंक्शन ये दोनों ही है तो उसको क्या बोलेंगे? BIJECIVE FUNCTION. अपनी नोटबुक में अच्छे से नोट कर लेना, ठीक है। I hope आपको ये बातें समझ आई हैं। तो जो हमारा आज का कंसर्न है, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों से ऑन टू फंक्शंस पर बात नहीं करूंगा, आज मैं सिर्फ बात करूंगा आप लोगों से सिर्फ किस पर? ONE-One function पर। ONE-One function पर हम लोग बात करने वाले हैं, जिसको मैं और क्या बोलता हूं, और मैं बोलता हूं INJECTIVE FUNCTION. ठीक है गाइस, अच्छे से समझना, हार्ड नहीं होता है यार, बस थोड़ी सी शक्ल गंदी होती है। मेरे को तो रिलेशन फंक्शंस के क्वेश्चंस की शक्ल थोड़ी सी अजीब लगती है, बच्चा डोमेन रेंज में खोया रहता है, अजीब अजीब शक्ल के फंक्शन आते हैं, बट डरने की जरूरत नहीं है, कॉन्सेप्ट को पकड़ो, क्वेश्चंस तो अनेक आएंगे। ONE-One function, तो यार ONE-One function की पहले डेफिनेशन लिख लेते हैं। ONE-One function क्या होता है? वो होता है a function f defined from x to y। आप लोगों को पता है x क्या होती है? डोमेन, y क्या होती है? कोडोमेन। ठीक है, a function f from x to y, हाँ, डिफाइंड सच that, इस तरह से डिफाइंड है, such that each element Each element of set, set कौन सा लिया था हमने डोमेन में, x, तो a लिख रहा था मैं। Each element of set x is uniquely associated to elements of set capital Y। क्या मतलब हो गया इसका? आप पहले नाम को पकड़ो, one one function, one one function, यानी कि अगर कोई, पहली बात तो x to y में डिफाइंड है, ठीक है। डेफिनेशन क्या है? A function f defined from x to y which is defined as such a way, which is defined in such a way that each element of set x, यानी कि सेट x का जो एक एक एलिमेंट है, सारे एलिमेंट्स आपके कवर होने चाहिए। जो एक एक एलिमेंट सेट x का है वो यूनिकली एसोसिएटेड है एलिमेंट्स ऑफ सेट y के। क्या मतलब हो गया इसका? इसका मतलब हो गया कि जब हम फंक्शन का वो बनाते हैं ना, सर्कल वाला पोर्शन, सर्कल वाला रिप्रेजेंटेशन होता है ना, एक सर्कल इधर डोमेन का, एक सर्कल इधर कोडोमेन का, तो ये कहना चाह रहा है कि जो पहला सेट है यानी कि डोमेन के जो भी एलिमेंट्स हैं वो सब एक एक एलिमेंट, अगर मैं किसी एक एलिमेंट को भी लूं तो वो यूनिकली कनेक्टेड होना चाहिए with the element of set Y, यानी कि with the elements of codomain. इसीलिए इसका नाम है ONE-One FUNCTION, यानी कि एक एलिमेंट x का सिर्फ एक ही एलिमेंट y के कनेक्टेड होना चाहिए। I hope आप लोगों को मेरी बात समझ आ रही है। क्या मतलब हो गया कि x का कोई भी एक एलिमेंट सिर्फ एक ही एलिमेंट से कनेक्ट होना चाहिए, यानी कि 1 to 1 relation होना चाहिए। अगर इधर से एक जुड़ा हुआ है तो वो इधर भी एक ही से जुड़ा होना चाहिए, ठीक है गाइस। ऐसा नहीं होना चाहिए कि दो x के एलिमेंट एक से जुड़ गए हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए। 1 to 1 relation होना चाहिए, तभी वो पर्टिकुलर फंक्शन क्या कहलाएगा, 1 1 function. I hope guys आप लोगों को मेरी बात क्लियर हुई है, ये डेफिनेशन क्लियर हुई है। अब इस डेफिनेशन को रब कर देता हूं मैं, ठीक है। I hope आप लोग नोट तो करते ही हैं, साथ साथ अपने नोट्स तो बनाते ही हैं। देखते हैं डायग्रामेटिकली कि क्या होता है 1 1 फंक्शन। मान लीजिए कोई फंक्शन है defined from x to y, ये बन गया मेरा लेफ्ट साइड, ये हो गया राइट साइड, ठीक है। ये फंक्शन डिफाइन हो गया, ये हो गया सेट x, ये हो गया सेट y।
तो अगर मैं आपसे कह रहा हूं कि x के कुछ ये चार एलिमेंट हैं और y के भी कुछ इसी तरह से एलिमेंट्स हैं A B C D E, तो 1 1 फंक्शन का क्या मतलब हो गया? 1 1 फंक्शन का ये मतलब हो गया कि कोई भी एक एलिमेंट सिर्फ एक ही से कनेक्ट होना चाहिए, एक से ज़्यादा से कनेक्ट नहीं होना चाहिए। क्लियरली आप देख सकते हैं कि 1 की इमेज C, 2 की इमेज B, 3 की इमेज A, 4 की इमेज D। Alternatively मैं ये भी कह सकता हूं कि किसी फंक्शन को 1 1 होने के लिए each element of x should have distinct and unique image in set y। ठीक है, ये भी बोल सकते हैं। आप लोगों को समझ तो आ गया होगा मतलब कि सिर्फ एक से ही कनेक्ट होना चाहिए। क्या ये 1 1 फंक्शन है? जी हाँ, ये 1 1 फंक्शन है। अब अगर मैं एक और फंक्शन की बात करूं, सिमिलर x to y में ही डिफाइंड है, और कुछ इस तरह से अगर हम उसको देखें कि ये x हो गया, ये y हो गया, और इस तरह से f connect कर रहा है इन दोनों को, 1 2 3 1 2 3 4, इस तरह का फंक्शन है। और ये आप लोगों को पता है कि इधर के सारे एलिमेंट्स कनेक्टेड होने जरूरी नहीं है, because ये कोडोमेन होती है और जितने एलिमेंट्स कनेक्टेड है उनको हम क्या बोलते हैं, range of that particular function. लेकिन लेफ्ट साइड के सारे कनेक्ट होने चाहिए तभी फंक्शन कहलाएगा, नहीं तो फंक्शन ही नहीं कह सकते। ठीक है, पहली बात। उसके बाद यहां पर नोट करो, क्या ये 1 1 फंक्शन है? जी नहीं, ये 1 1 फंक्शन नहीं है। क्यों नहीं है ये 1 1 फंक्शन? आप क्लियरली देखो, 1 की इमेज 2, ठीक है, 2 की भी इमेज 2, क्या यहां पर 1 to 1 relation आ रहा है? नहीं आ रहा है। इसको तो पता मैं क्या बोलूंगा, many one function. ये भी एक तरह का फंक्शन होता है, लेकिन आप लोगों के सिलेबस में इसकी कोई खास बात नहीं करी गई है, ना क्वेश्चन आता है इस पर, तो आप बस एक नाम से समझ सकते हो। जो फंक्शन 1 1 नहीं है, देखो ये क्या है, मैनी वन, क्योंकि many elements of x is connected to one element of y, तो इसको क्या बोल सकते हैं, मैनी वन फंक्शन। ठीक है, लेकिन मैं तो इसको बोलूंगा कि ये 1 1 फंक्शन नहीं है। I hope आपको बात समझ आई। 1 1 फंक्शन के लिए क्या जरूरी है कि एक एलिमेंट सिर्फ एक ही इमेज होनी चाहिए उसकी y में। ठीक है, अगर इसको मैं इस तरह से ड्रॉ कर दूं, अगर मैं x और y वाला सीन दोबारा आपके सामने बनाऊं एग्जाम्पल के लिए, आप लोगों को क्लियर करने के लिए क्या होता है 1 1 फंक्शन, x और y, ठीक है, 1 2 3 A B C, ठीक है, और इस तरह से कनेक्टेड हो, क्या ये 1 1 फंक्शन है? Yes, this is a 1 1 function because each element of x, because all the elements of x are connected. First condition is satisfying each element of x should have distinct, are they having distinct images? Yes, no two images are coinciding with any element of x, ठीक है। So each element of x should have distinct and unique image in set y. Clearly they are having distinct and unique images. So we can say that this particular function or this particular function is an example of 1-1 function. Guys, you have to take care that there should not be a case where you are leaving an element in the domain. Every element of domain should be connected, otherwise we have no right to call this particular thing as function. We can only call this as a function if we have all the elements in the domain having at least unique, not unique, at least one image in the codomain. So that all thing I have discussed in what is a function. So you can see those videos, okay? The link is given in the description. But I think you are now clear with what exactly is 1-1 function. For a function to being a 1-1 function, we should have unique images of the elements of set X in the codomain. यानी कि यूनिक एंड डिस्टिंक्ट इमेज होनी चाहिए हर एलिमेंट की x की, ठीक है। I hope आपको 1-1 फंक्शन बहुत अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नाम ही बता रहा है कि 1 1 यानी कि x की एक एलिमेंट के लिए एक ही एलिमेंट होना चाहिए y का, और वो यूनिक होना चाहिए। किसी भी दो x के लिए एक y same ना हो, ये रहता है 1-1 फंक्शन में, ठीक है। अब हमें 1-1 फंक्शन की डेफिनेशन तो क्लियर हो गई, लेकिन अगर मैं आप लोगों से कहूं कि आप लोगों को मैं कोई फंक्शन दूं और आप लोगों को दिखाना हो कि वो पर्टिकुलर फंक्शन 1-1 है या नहीं, तो मैथमेटिकली कैसे अप्रोच करेंगे, ठीक है। उस चीज़ को मैं आप लोगों को समझाता हूं। समझाता कैसे हूं, मान लीजिए कोई फंक्शन डिफाइंड है f x to y में, ठीक है, यहां लिख देता हूं, ये आपका x हो गया, ये आप लोगों का y हो गया गाइस। ये फंक्शन डिफाइंड है f से, ये आपके एलिमेंट्स हो गए x1, x2, x3, तीन एलिमेंट बहुत हैं, ठीक है। और अगर मैं गाइस बोलता हूँ चलो कुछ भी एलिमेंट्स हैं y1, y2, y3, y4, कुछ भी एलिमेंट्स हो गए कोडोमेन में। अब अगर इस पर्टिकुलर फंक्शन को 1 1 होना है तो उसके लिए मैं कंडीशन लिखने जा रहा हूं, ध्यान से समझना। For Every x1 x2 belonging to capital X, यानी कि for every x1 x2 belonging to first set, यानी कि अगर मैं कोई भी दो, ये इसका मतलब सिर्फ यही नहीं है कि x1 और x2 ही लेने हैं, x1 और x2 ये जनरल एलिमेंट्स हैं, ये आर्बिट्ररी एलिमेंट्स हैं। x1 और x3 का मतलब भी x1 और x2 ही है। अब आप लोग इसमें कंफ्यूज हो जाएंगे कि यार ये बंदा क्या बोल रहा है। अब ध्यान से सुनो, मैं बोल रहा हूं for every x1 x2 belonging to x का मतलब है, अगर मैं हिंदी में बताऊं कि अगर मैं x के कोई भी दो एलिमेंट्स लेता हूं, इसका ये जेन्युइन मतलब नहीं है कि सिर्फ x1 और x2 की बात हो रही है। ध्यान से समझना, थोड़ा सा ये इन्वॉल्व होता है यार, समझाने में थोड़ी मेहनत लगेगी। For every x1 x2 belonging to capital X, यानी कि कोई भी दो एलिमेंट्स अगर मैं लेता हूं x1 और x2, ठीक है, for every x1 x2 belonging to capital X, अगर हमें मिले fx1 equals to fx2 for every x1 x2 belonging to capital X, पहली चीज तो ये है, हमने दो कोई से भी दो एलिमेंट्स लिए, उनकी इमेज क्या होगी यार, fx1 और fx2। आप लोगों को पता है इमेज को ऐसे डिनोट करा जाता है, f के अंडर x1 की इमेज fx1 होती है। अरे यार आप लोगों को पता है ना y equals to fx होता है, तो क्या मैं y1 को fx1 लिख सकता हूं फॉर the time being? अगर मैं इसको ऐसे कनेक्ट कर दूं, ऐसे कनेक्ट कर दूं, और y2 को fx2 लिख सकता हूं फॉर the time being. अब मैं बोल रहा हूं किसी फंक्शन को 1 1 होने के लिए फॉर एवरी x1 x2, यानी कि ये वाली चीज हर किसी जनरल x1 x2 के लिए, आप कोई से भी दो एलिमेंट्स उठा लो in the domain of that particular function, और अगर y1 equals to y2 है, यानी कि अगर ये दोनों एक हो जाएं इस पर्टिकुलर एग्जांपल में, यानी कि fx1 अगर इक्वल हो जाए fx2 के, तो अगर ये इंप्लाई करता है कि x1 भी इक्वल है x2 के, then f is 1 1 function. समझने की कोशिश करो यार, समझने की कोशिश क्या करो, मैं बोल रहा हूं कि इस पर पहली बात तो आप लोगों को ये फॉर्मेट याद करना है, because आपको हर किसी क्वेश्चन में 1 1 दिखाते हुए ये कहानी लिखनी है। For every x1 x2 belonging to x, ठीक है, for every x1 x2 belonging to x, fx1 equals to fx2 implies x1 equals to x3, then only f is 1 1 function। अब समझने की कोशिश करो कि ऐसा कैसे हुआ। मैं बोल रहा हूं हिंदी में कि अगर मैं कोई भी दो एलिमेंट्स x के ले रहा हूं, जैसा कि इसने बोला for every x1 x2 belonging to x, अगर x1 fx1 equal हो जाए fx2 के, यानी कि अगर ये दो एलिमेंट्स इक्वल हैं और इंप्लाई कर दे कि x1 भी इक्वल है x2 के, तो मैं कह दूंगा कि ये फंक्शन 1 1 है। इसका यहां मतलब हुआ, आप लोगों को पता है 1 1 फंक्शन होने के लिए x के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो डिस्टिंक्टली कनेक्टेड होने चाहिए। तो अगर ये दोनों एक हो जाएं, यानी कि y1 equals to y2 हो जाएं, और मैं उसको नाम दे दूं y1 equals to y2 को मैं y बोल दूं फॉर the time being, ठीक है, y बोल दूं, तो ये तो गड़बड़ हो गया, x1 x2 एक से कनेक्ट हो गया। तो मैं बोल रहा हूं कि अगर fx1 fx2 के इक्वल हो गया तो उसको इंप्लाई करना चाहिए कि भाई फिर ये जो x1 x2 है ना, ये भी दोनों इक्वल होकर क्या हो जाएंगे, x हो जाएंगे। तो इसका मतलब क्या हो गया, x distinctly connected है y से, तभी मैं बोल पाऊंगा कि f क्या है, 1 1 फंक्शन। आप लोगों को मेरी बात समझ आई? मैंने बोला कि कोई भी दो एलिमेंट लिए x के, y के दो उनकी इमेज होगी fx1 fx2, अगर इमेजेस इक्वल हो जाती हैं तो उन एलिमेंट्स को भी इक्वल होना पड़ेगा उस पर्टिकुलर फंक्शन को 1 1 बनाने के लिए, तभी मैं कह पाऊंगा कि वो पर्टिकुलर फंक्शन 1 1 है। नहीं तो अगर सिर्फ fx1 fx2 के इक्वल हो गया और x1 x2 के इक्वल नहीं हुआ, तो उस केस में क्या हो जाएगा कि x1 और x2 तो एज it is रह जाएगा, लेकिन fx1 और fx2 यानी कि y1 equals to y2 y हो गया, तो देखो दो एलिमेंट्स की एक ही इमेज हो गई, तो उस केस में ये फंक्शन 1 1 नहीं हो सकता। गाइज I hope आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाहता हूं, ठीक है। तो कभी भी मैथमेटिकली किसी फंक्शन को हमें दिखाना होगा 1 1, तो हम इस पर्टिकुलर अप्रोच को फॉलो करेंगे। मैथमेटिकली हम इस तरह से चलेंगे, ये सारी कहानी लिखेंगे। अगर दिखाना हो 1 1, अगर मुझे पहले ही पता लग जाए कि ये फंक्शन 1 1 नहीं है, तो मैं सिर्फ एक एग्जांपल दूंगा और बोलूंगा क्लियरली देखो एक एग्जांपल में 1 1 नहीं हो रहा, this implies this is not 1 1। सिर्फ एक ही एग्जांपल बहुत है स्टेटमेंट को रिजेक्ट करने के लिए, लेकिन अगर किसी स्टेटमेंट को ट्रू दिखाना है गाइस, तो आप लोगों को पूरा इस तरह से प्रूव करना होगा। I hope I am clear on my words. आप कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जिससे मैं आप लोगों को क्लियर कर दूंगा थोड़ी सी और बात कि मैं कहना क्या चाहता हूं, ठीक है, और किस तरह से आप लोग प्रूव करेंगे। क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन का एक ही टास्क है कि 1 1 बताओ है या नहीं। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है f defined है नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर, और जो fx है वो क्या है, 2x। पहले तो आप लोग मन में सोच लो 2x का ग्राफ कैसा होगा, स्ट्रेट लाइन होगा, y equals to mx वाला ग्राफ है, ठीक है, स्लोप 2 है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। स्लोप स्लोप भाई आप लोग रिजेक्ट कर दो फिलहाल, रिजेक्ट का मतलब इग्नोर कर दो, कुछ बच्चों को शायद ना पता हो, वैसे पता हो यार आप लोग तो 12th वाले हो। तो y equals to mx का ग्राफ है, y equals to 2x का ग्राफ है, तो आप लोगों को पता है स्ट्रेट लाइन जाने वाली है, ये स्लोप 2 है इसका और 0 0 से पास होने वाला है ग्राफ, उससे कोई मतलब नहीं है हमें। ग्राफ मैं आपको वैसे ही बता देता हूँ इसका, क्योंकि ये 2 से पास हो रहा है तो कुछ इस तरह का शायद ग्राफ आएगा, ठीक है। क्लियरली आप लोग देख ही सकते हैं, वैसे तो ऐसा कोई x ही नहीं है जिसके 2x का एक y आ जाए, ठीक है। तो ये तो रफ तरीका हो गया, इस पर अभी मैं बात नहीं करूंगा, कॉम्पिटिटिव जा रहा हूं यार मैं, उसकी जरूरत नहीं है। क्वेश्चन है f N to N है, f x equals to 2x, ठीक है। आप लोगों को बताना है ये 1 1 है या नहीं, ठीक है। तो आप कंसिडर करेंगे let x1 x2 belonging to capital N, ठीक है, क्योंकि n इसमें कैपिटल N इसकी डोमेन है, तो हम बोलेंगे फॉर एक्स एवरी, इसका क्या मतलब होता है गाइस, उल्टे ए का फॉर एवरी, ठीक है, लिख लेना नोटबुक में, उल्टे ए का मतलब होता है, ये नोटेशंस होती हैं, इसका मतलब होता है for every x1 x2 belonging to N, ठीक है। मैं बोल रहा हूं कि फॉर एवरी यानी कि मैंने सारे x1 x2 consider कर लिए इस पर्टिकुलर फंक्शन की रेस्पेक्ट में, यानी कि इस पर्टिकुलर फंक्शन की रेस्पेक्ट में कोई भी दो एलिमेंट्स ले लूं मैं, कोई भी, और वही इसका मतलब है for every x1 x2 belonging to N we have fx1 equals to fx2, ठीक है, या फिर मैं लिख दूं for x1 x2 belonging to f, for x1 x2 belonging to N if we have fx1 equals to fx2, this implies fx1 का मतलब यहां पर fx 2x है, तो क्या मैं बोल सकता हूं कि जो fx1 होगा वो 2x1 होगा, यानी कि 2x1 equals to 2x2। क्या मैं ये बोल सकता हूं? बिल्कुल बोल सकता हूं। 2 से 2 गया, क्या ये इंप्लाई कर रहा है x1 equals to x2? Clearly देखो वो कंडीशन सेटिस्फाई हो गई। अगर fx1 equals to fx2 है तो ये इंप्लाई कर रहा है x1 equals to x2 for all x1 x2 belonging to natural number. This implies f is an 1 1 function. I hope guys आप लोगों को मेरी बात क्लियर हुई कि अगर फंक्शन 1 1 है तो उस केस में आप लोगों को कैसे लिखना है, इस तरह से दिखाने का तरीका होता है। मैं आपको समझा चुका हूं कि ये काम हम कर क्यों रहे हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। इस तरह से मैंने दिखाया कि कोई क्वेश्चन में हमें 1 1 दिखाना हो तो हम कैसे दिखाएंगे। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। मान लीजिए आपके पास fx हो, fx तो बाद में बात करते हैं, फंक्शन डिफाइंड हो again natural number to natural number में और fx equals to x square हो, या फिर डिफाइन करते हैं real number to real number में। अब आपको कहाँ पर डिफाइंड है उस पर ध्यान रखना है गाइस, because देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ क्या होती है हरकत अगर हम लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं, ठीक है। R to R में डिफाइंड है, fx x square है। क्या हम लोगों को पता है कि f of -1 क्या होता है? 1। F of 1 क्या होता है? 1। इसका मतलब दो एलिमेंट्स लिए हमने x में, पहले x को लिया 1, x को लिया -1, लेकिन जो y का आंसर आ रहा है वो तो 1 ही आ रहा है। इसका मतलब जो x के दो एलिमेंट्स हैं उनकी सेम इमेज हो रही है कोडोमेन में या फिर रेंज में, वो क्या है 1 के इक्वल, -1 और 1। अगर मैं दोनों की बात करूं रियल नंबर्स में इस पर्टिकुलर फंक्शन की रेस्पेक्ट में, तो उनका आंसर तो 1 ही आ रहा है दोनों का। अगर ये इस तरह से फंक्शन डिफाइंड है तो क्या ये MANY ONE FUNCTION है? दिख गया आपको पहले ही, दिख गया ना। अब इस केस में आपको वो सारी कहानी लिखने की जरूरत ही नहीं है। मैं क्या लिखूंगा, clearly f of 1 equals to 1 का square equals to 1। Similarly f of -1 equals to -1 का होल स्क्वायर, वो भी 1। This implies f of -1 equals to f of 1 equals to 1। Therefore two elements in domain of function have same image under function f. Therefore last line आ जाएगी, this particular function is not 1 1 और this function is not injective. Injective word को भूलना मत यार, वो यूज होता है, ठीक है, पेपर में भी पूछ लेता है, ठीक है। अब ये तो समझ आ गया। क्या अब मैं लूं natural numbers to real numbers? अब मैंने ले लिए नेचुरल नंबर्स, क्या ये अब भी 1 1 नहीं है?
सोचो डोमेन क्या है इसकी, नेचुरल नंबर्स। लेकिन अगर डोमेन नेचुरल नंबर्स है तो मैं नेगेटिव एलिमेंट तो ले ही नहीं सकता। अगर मैं नेगेटिव एलिमेंट नहीं ले सकता तो मेरे को पूरा विश्वास है कि पॉजिटिव एलिमेंट्स में ऐसे कोई दो एलिमेंट्स नहीं आने वाले हैं जिसके केस में जो आपका फाइनल आंसर आए fx की वैल्यू आए वो सेम आ जाए। तो इससे मैं क्या कंक्लूड कर सकता हूं कि अगर ये फंक्शन की सिर्फ डोमेन बदल गई तो अब ये फंक्शन क्या बन गया, इंजेक्टिव, यानी क्या बन गया 1 1। तो इस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, क्लियरली दिखाना पड़ेगा। For x1 x2 belonging to real numbers fx1 equals to fx2, consider करा, consider fx1 equals to fx2, तो x1 square equals to x2 square, this implies x1 minus x2 और x1 plus x2 equals to 0। असल में मैं इसको इधर ले आया x1 square minus x2 square और फिर इसको फॉर्मूला लगा दिया x1 minus x2 x1 minus x2। तो this implies या तो x1 equals to x2 होना चाहिए और x1 plus x2 is equals to 0। तो ये तो हम रिजेक्ट कर देंगे because this is not the case, ये हमारे क्वेश्चन में कहीं भी ऐसा कुछ मेंशन नहीं है। और इससे हम क्या इंटरप्रेट करेंगे कि clearly fx1 equals to fx2 imply कर रहा है x1 equals to x2, तो in this particular case this function is 1 1। So guys I hope आप लोगों को समझ आया कि कैसे फंक्शन को रिजेक्ट करना है, कैसे सेलेक्ट करना है। अब आप लोगों के लिए मैं एक टास्क दे रहा हूं, आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूं, आप लोग वो लोग सॉल्व करो और अगर हो जाते हैं तो मेरे को कमेंट में जरूर बताना। क्वेश्चंस क्या हैं, आपको चेक करना है मॉड्यूलस फंक्शन के लिए, मॉड्यूलस फंक्शन के लिए आपको चेक करना है ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के लिए, आपको चेक करना है सिग्नम फंक्शन के लिए, ठीक है, सिग्नम फंक्शन के लिए आप लोगों को चेक करना है कि ये 1 1 है या नहीं। इन तीन फंक्शन के लिए आप लोगों को चेक करना है और अगर आपसे हो जाता है तो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो के लिए गाइज इतना ही। अब आने वाली वीडियो में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में ONTO FUNCTION की। इन तीनों क्वेश्चंस का सॉल्यूशन मैं आप लोगों को हमारे टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दूंगा, आप लोग वहां से जाकर मैच कर सकते हैं, ठीक है। और जिन बच्चों का हो जाएगा वो कमेंट में लिख देना। तो चलो guys, this is all about this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अच्छी बातें करने के लिए। I hope आपको फंक्शन समझ आया। सो गाइस चलो, good bye and take care.